हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हालचाल हैं? जैसा कि आप सभी को पता है कि मैं मोहित यादव, जो कि मैं आपको Biology पढ़ाता हूं, तो Biology तो मैं आपको पढ़ाता ही पढ़ाता हूं। तो यह मैं यहां पर आपको यह भी बताऊंगा कि Biology की खोज किसने की थी, क्योंकि इस Biology पढ़ना एक अलग चीज़ है, लेकिन हमको पता भी तो होना चाहिए कि आखिर इसकी खोज किसने की थी, कैसे इसकी शुरुआत हुई, Biology में और क्या क्या आता है। तो ये जो Biology के बारे में है ना, इसके बारे में एक दो तीन चीज़ें कुछ जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, जो अक्सर हम लोग पढ़ते समय नहीं याद रखते हैं, तो इसीलिए इसको पढ़ते समय तो बताते ही बताया ही जाता है, लेकिन इसके अलावा आपको इस तरह से भी बताया जाएगा तो आप उसको आसानी से जान जाएंगे। तो हम देखते हैं कि कौन से साइंटिस्ट हैं, कौन वो चमत्कारी व्यक्ति है जिसने Biology की खोज करी और आप लोगों की जिंदगी में तूफान मचा रखा है, जो कि Biology आपको बड़ी दिक्कत होती है उसको पढ़ने में, लेकिन जो बच्चे मेरे से पढ़ रहे होंगे वो समझ रहे होंगे Biology पढ़ना तो बहुत ही आसान होता है, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं होती, आप सभी को पता है। हम देखते हैं कि किसने खोज की Biology के, तो ये देखिए कितने स्मार्ट से ये भैया लग रहे हैं। ये एक महान वैज्ञानिक हैं जिनका नाम है aristotle, अरस्तु के नाम से हम इनको जानते हैं। इन्होंने ही इन्होंने ही जो है Biology के बारे में गहन अध्ययन किया। लेकिन अगर हम बात करेंगे जीव विज्ञान शब्द की, अगर हम बात करेंगे जीव विज्ञान शब्द की, तो वो इन्होंने नहीं दिया था। जो वर्ड है ना, ये जो जीव विज्ञान शब्द है, जीव विज्ञान शब्द, ये वर्ड ये इन्होंने नहीं दिया था। इन्होंने उसके बारे में गहन अध्ययन किया और भी बहुत सारी चीजें बताई। लेकिन जो जीव विज्ञान शब्द है ये बेटा 1802 में, 1802, 1802 में दो साइंटिस्ट थे, एक लैमार्क साहब, कौन? एक लैमार्क, एक और हैं ट्रेविरेनस। लैमार्क और ट्रेविरेनस ये दो साइंटिस्ट हैं जिन्होंने 1802 में 1802 में इस जीव विज्ञान शब्द को दिया। ध्यान से समझिएगा मेरी बात को कि जीव विज्ञान शब्द ये जो है word biology, the word the word biology जो दिया वो 1802 में दिया गया। किनके माध्यम से दिया गया? लैमार्क और ट्रेविरेनस के नाम से दिया गया। ठीक है, तो हम ये समझते हैं कि जीव विज्ञान शब्द 1802 में लैमार्क और ट्रेविरेनस के नाम से दिया गया। ठीक है, लेकिन जो अगर हम जीव विज्ञान के जनक की बात करेंगे, father of biology की बात करेंगे, अगर हम बेटा यहां पर बात कर लें, अगर हम यहां पर बात करेंगे father of biology, father of biology अगर आप बेटा बात करोगे तो वो कौन है? तो वो है हमारे Father of botany aristotle या अरस्तु ना होकर के कौन है यहां पर? थियोफ्रेस्टस। कौन है? थियो, जी हां, थियोफ्रेस्टस। ये जो महान वैज्ञानिक हैं ये father of botany है, जिसको हम लोग वनस्पति विज्ञान कहते हैं, मतलब यहां पर हम लोग पेड़ पौधों के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है। और यहीं से, यहीं से जो है अगर हम और आगे की अगर हम बात करेंगे तो हम लोग पढ़ते हैं जगत के बारे में, किंगडम के बारे में हम लोग पढ़ते हैं, आप लोगों ने शायद सुना भी हो। तो बेसिकली हम लोग जो किंगडम के बारे में पढ़ते हैं तो वो हम लोग पढ़ते हैं फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन, पांच जगत का वर्गीकरण पढ़ते हैं। उस पांच जगत के वर्गीकरण में मोनेरा देखते हैं, प्रोटिस्टा, फिर फंजाई, फिर प्लांटी और फिर एनिमलिया, ठीक है ना। तो प्लांटी मतलब कि प्लांट मतलब कि बॉटनी, और एनिमलिया जिसमें एनिमल्स को रखा जाता है मतलब कि ज़ूलॉजी। इसके अलावा तीन और थे, कौन से थे? मोनेरा, प्रोटिस्टा और फंजाई, ठीक है। तो पांच जगत का वर्गीकरण हम लोग पढ़ते हैं, जिसको आर एच विटेकर साहब ने दिया था 1969 में।